कि मॉर्निंग से जो फॉल आया था, इस फॉल को हमने कल यूट्यूब वीडियो पे इसी लेवल पे डिस्कस किया था कि यहाँ से हमें एक फॉल एक्सपेक्टेड है। बट अब इस फॉल के बाद एक पुल बैक देखने मिला है। ये पुल बैक कहाँ तक आया है? तो ये पुल बैक आया है हमारे सुबह के फॉल के 50 परसेंट लेवल तक। तो इस लेवल पे हमने एक डाउन साइड की पोजीशन को इनिशिएट किया है 30 से 40 पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ और मिनिमम टारगेट हम डे लो तक लेने की कोशिश करेंगे। ओके तो हमारे इस ट्रेड में यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ 30 पॉइंट के रिस्क के अगेंस्ट हमें ऑलरेडी 150 पॉइंट का प्रॉफिट अचीव हो चुका है। वन इस टू फाइव का रिस्क रिवॉर्ड हमने यहाँ पे अचीव कर लिया है। तो यहाँ पे हमने कुछ क्वांटिटी बुक कर ली है, रिमेनिंग क्वांटिटी का एसएल हमने कॉस्ट पे शिफ्ट कर दिया है। अब अगर ये डे लो तक जाता है तो रिमेनिंग क्वांटिटी में टारगेट मिल जाएगा और अगर एसएल हिट होता भी है तो भी हमारे जेब से यहाँ पे कुछ नहीं जाएगा। तो इसी तरह से रिस्क को मैनेज करके ट्रेड करना ज़रूरी होता है। तो इसी तरह से ट्रेडिंग को सीखने समझने के लिए टेलीग्राम पे हमें Trade Secrets By Pratik channel पे फॉलो कीजिए।